Safety 101 इस सीरीज के फर्स्ट पार्ट में हमने देखा के active और passive safety features क्या होते हैं और कौन-कौन से features active safety और passive safety में consider किये जाते हैं इस पार्ट के second video यानि कि this video में हम जानेगे की ABS क्या होता है anti-load breaking system क्या होता है और we'll start right now So let's get into it नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सबका स्वागत है अपनी इस इंक्रेडिबल चैनल में इंक्रेडिबल इंफोस के साथ मैं हूँ जाई दवे और आप देख रहें इंक्रेडिबल आटोस टीवी लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक चोट इस रिक्वे के लिए आप सब्सक्राइब करके वो बेल आइकोन को भी प्रेस कर देना तो ABS यानि की एंटी लोग ब्रेकिंग सिस्टम ये एक फीडबिक कंट्रोल सिस्टम है दोस्तों जो ब्रेक प्रेशर को रेगुलेट करती है जिसकी बदूलत वील्स को कम्प्लीटली लॉक किये भी प्रॉपर वे में डिसलिरेशन मिल पाता है और आई होप ये चीज आप सबको अल्मोस्ट मालूम ही होगी लेकिन यहाँ पर क्वेस्टन ये दोस्तों कि आखिर इसकी जरूरत किया है तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक आईडियल ब्रेकिंग एक आईडियल ब्रेकिं मिल पाए चाहे वो कोई भी सर्फेस में कार ड्राइव कर रहे हो तो बेसिकली ये एक रिक्वार्मेंट हो गई और ये रिक्वार्मेंट कार में एक ड्राइवर को फुल्फिल करके दे सकता है एंटी लोग ब्रेकिंग सिस्टम हाला कि स्नो, सेंड, मड, रॉक बहुत सारे सर्फेस इस पर, डिफरेंट स्टॉपिंग डिस्टन्स यहां पर मिल सकता है लेकिन एक एन्हेंस सेफ्टी लेर्स के साथ अब आता है ABS काम कैसे करता है दोस्तो ABS, All Channel ABS रहता है या 3 Channel ABS रहता है ABS की Configuration बहुत सारी है, Almost सारी Passenger Cars में All Channel ABS यानि की सारे विल्स में एक सेंसर लगा हुआ रहता है कुछ वेहिकल्स ऐसे भी रहता है जिसमें आगे के दोनों विल्स में एक एक सेंसर और पीछे के दोनों के लिए सिर्फ एक सेंसर, ये सेंसर्स विल्स के rotation को सेंस करते हैं और brake के application के दोरान, जब कोई भी एक या तो ज्यादा विल्स जब लोक हो जाते हैं तब ये सेंसर्स कार में लगे हुए computer को signals बेचते हैं और instantly एक pump की मदद से वो लोक हो चुके wheels के उपर pressure जो होता है वो release कर देता है और ऐसे में उन wheels को जो लोक हो चुके हैं उन wheels को rotate होने का chance वापिस मिल जाता है और वापिस brakes पे pressure apply करता है और ये सिलसिला जब तक आपका pair brake pedal पे है तब तक process चालू रखता है और हाँ ये सारी चीज़े एक fraction of seconds के duration में होती है Almost एक second में 20 times press or release, press or release ये system करके देता है और believe me दोस्तों ये driver की pumping या pulsing करने की capacity से बहुती ज्यादा speed और effective way से apply होता है दोस्तों इस process को थोड़ा और deep में आपको दिखाने और समझाने के लिए मैंने कुछ images prepare की है जो अभी आपकी screen के सामने आएगी तो अगर आपको ABS के functioning को थोड़ा और deep में समझना है और इसकी importance और requirements को और deep में जनना है के से process करता है तो please अब इस video को थोड़ा ध्यान से देखिएगा तो ये जो image अभी आपके screen के सामने है वो है ABS sensor की image तो यहां पर एक sensor है एक ring है जो ring होती है दोस्तों वो घूमती है अपने tires के साथ जब ये घूमती है तब ये sensor है वो इस wire के थूँ इसी इव को signals बेचता है और वो signals के थूँ pumping को आगे बढ़ाते हुए इस process को ABS जो है वो effect दे पाता है दोस्तों ये image जो है वो एक hydraulic modular unit की है जिसमें ABS pump और सारी brakes के लिए solenoid valves लगे हुगा रहते हैं और जो 5th additional line अभी आपके सामने है वो brake pedal से आती है और master cylinder तक जाती है ये image में थोड़ा और clearly आपको महलूम पढ़े का कि valves और brake का connection कैसे रहता है और कैसे function ही होता है दोस्तों इस process को थोड़ा easily आपको समझाने के लिए मैंने एक बहुत ही easy example दिया है यहाँ पर जो diagram अभी आप देख रहे है वो पूरी system के flow को आपको समझा देगा brake pedal पे pressure apply करते ही यह जो pressure है वो sensors के through ECM तक पहुंचता है और वो sensors ECM को signals देते कि कौन से wheels कब और कितना lock हो रहे हैं और उसी के बदोलब ECM जो है वो order देता है modulation valves को कि कौन से tire में कितना pressure apply करना है और कब pressure apply करना है यह बहुत ही easy process है आपको समझने के लिए दोस्तों मैंने completely try की है कि ABS का complete functioning जो कैसे काम करता है उसकी importance किया है वो आपको समझाने की वो दिखाने की और यह series का बनाने का मेरा purpose मैंने last video में भी बोला था और इस video में भी आपको मैं बता रहा हूं इस series को बनाने का purpose मेरा सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि safety के लिए आप सब को aware करना आपके और आपके relatives या तो family members या तो friends कोई भी हो आप उनको ये videos ये series forward करके आप उनकी भी help कर सकते हैं दोस्तों एक और चीज़ ऐसे videos ABS के बारे में आपको बहुत सारे मिल जाएंगे YouTube पर ही मैंने बहुत सारे YouTuber भाईयों ने ऐसे videos बना के रखे हैं लेकिन यहां पर मैंने जो ध्यान रखा है वो detailing का ध्यान रखा है मैंने कोई भी information कोई भी features आपको बताने में lacking किया मेरे पास graphical image नहीं थी लेकिन आपको समझाने में मैंने कोई भी points बाकी नहीं रखे हैं तो अगर आपको यह video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज इस video को like करना ना भूलिएगा अगर आप चाहते हैं कि आप अपने friends या family members को भी help कर पाए तो इस video को share कर दीजिए मैंने link जो है वो description box में दे रखी है उस website में एक additional feature मैंने वो रखा है कि आप वहाँ पे अपने questions आराम से पूछ सकते हैं यहां से ज्यादा मैं वहाँ पे active रहूंगा जिसकी बदूलत मैं आपके सारे questions या comments के answer कर पाऊंगा फिर भी अगर आपको कोई भी doubt रहा हो इस video में ABS के functioning में आपको कुछ भी चीज़ ऐसी हो जो समझ में ना आई हो तो please feel free to comment दोस्तों अगर आपने इस video को अंत तक देखा है उसके लिए मैं आपको तह दिल से शुक्रियादा करता हो लेकिन अगर अंत तक देखा है तो आपको ये video जरूर अच्छा लगा होगा तो ऐसे ही interesting और informative videos के साथ मैं आपके सामने आता रहता हूँ तो ऐसे ही updated रहने के लिए Indian Automobiles के news, reviews और comparisons के साथ आप इस channel को subscribe कर दीजिए सब्सक्राइब करके वो bell icon को भी प्रेस करना ना भूलिएगा तो आज के इस video में बस इतना ही दोस्तो अपने next video में जल्दी में आप से वापिस मिलूंगा तब तक के लिए, choose wise, drive safe और live in credible, right? Thank you Titulky vytvořilepas